पशु संवर्धन मंत्री सुनील केदार ने कहा कि राज्य सरकार कौशल विकास निर्माण सहित विविध विभाग व नागपुर शहर के विविध उद्योग समूहों के बीच व्यापक समन्वय से ही स्किल्ड मैनपावर तैयार हो सकता है और युवाओं को रोजगार के पर्याप्त अवसर भी मिल सकते हैं। इसके लिए प्रशासन उद्योग समूहों को मिलकर काम करने की जरूरत है।
वे पशु संवर्धन, दुग्ध व्यवसाय विकास, क्रीड़ा व युवक कल्याण, युवक कार्यक्रम व क्रीड़ा मंत्रालय और युवा फाउंडेशन के संयुक्त तत्वावधान में आयोजित बैठक में बोल रहे थे। उन्होंने कहा कि अनेक कंपनियों को मिहान में स्किल्ड मैन पावर की जरूरत है। जिले के युवकों को रोजगार के अवसर उपलब्ध होने के बाद भी स्किल्ड नहीं होने के चलते नौकरी नहीं मिल पाती है। स्किल्ड मैन पावर निर्माण करने वाले शैक्षणिक संस्थाओं, कॉलेज, I T I, निजी I T I और रोजगार निर्माण कंपनियों के बीच संवाद का सेतु बनाने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि सभी आपसी समन्वय व तालमेल के साथ कंपनियों की मांग के अनुरूप स्किल्ड मैन पावर तैयार करें। इस दौरान युवा फाउंडेशन के कुणाल पडोले ने कहा कि युवकों को प्रशिक्षण के साथ ही उनमें आत्मविश्वास निर्माण करें। संवाद कौशल, आधारभूत कंप्यूटर प्रशिक्षण, साक्षात्कार की तैयारी आदि के समुपदेशन करने पर जोर दिया जाएगा। उद्योग समूहों की मांग के अनुरूप स्किल्ड मैन पावर तैयार के दौरान उनमें आवश्यक संवाद कौशल व सॉफ्ट स्किल विकसित करना जरूरी है। कंपनियों के प्रतिनिधियों ने भी अपने बातें रखी। Brainhead, Chanvim, solar industries, M I C L, T A S C L, Lupin, Gym laboratory, Topworth, Urja and Metab, Orient city water, Capgemini logistics, Ochis technology, Tata project, Alacrity solutions, Jenking India आदि के प्रतिनिधि बैठक में उपस्थित थे।